क्या लाज नाज जी क्या हुआ आपके लड़के का कोई नौकरी वोकरी मिलिया नहीं? क्या बताओं भाईया? एक्साइज इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए इंट्रिव्यू टेस्स सब कुछ पास कर लिये थे लेकिन दो-दो लाग रुपे अंडरहेंड मांग रहे हैं मैं घरीब आप भी कहां से ला हुँ इतने पैसे? घबराईये नहीं आपके बच्चे के उझ्वल भविश्य के लिए अब आ गए हैं भट्टी अंडरहेंड फैनांसर्स हां तरह की अडवांस रिश्वत के लिए आसान किष्टों पर लोन ले भट्टी अंडरहेंड फैनांसर्स पूली पैंशन यूर नेम प्लीज माम आम राजन अपने बच्पन की फोटो लाए है बच्पन की तो नहीं लेकिन ये लेटेस्ट फोटोग्राफ लाए हैं सर्य ये देख लीजे हमने स्पेशली आपको इंट्रू लेटर में लिखा था कि बच्पन की फोटो लेके आनी है यू में गो नेक्स प्लीज गुद मॉर्निग माइन में इस निखिल आयम फस्टाफ फस्ट ये नहीं मेरी बच्पन की फोटो लेकिन सर ये तो मेरे बच्पन की फोटो है ये तो बच्पन की फोटो देखकर ही बता देता है कि आदमी इजीनियर बनेगा डॉक्टर बनेगा यहां कुछ भी नी बनेगा पर फोटो थे कि कैसे पता चल सकता सर अब देखो ना मेरी बच्पन सी ऐसी शकल सी जैसे एक M.D. की होती है और आज में एक M.D. हूँ आप बर्बार ना करें यू में गो प्लीज नेक्स्ट क्या हुआ यार चाप उच्छा इंट्रू तुमारे कासे हुई क्या खाग इंट्रू थी यार बच्पन की फोटो देखके रिजेक्ट कर देया मेरे को यार उनने मुझे भी का कि तेरी बच्पन की फोटो ठीक नहीं है यार ये तो गलत बाद है ओ सरायाम जाती है यार हमें ऐसे लोगों के लाब आवाज ने उठानी चीए अगपार में ख़बर चापनी चीए बिल्कुल ठीवाद है यार भी ये क्या ख़बर चपी है हमारे में में बच्पन की फोटो देकर सेलेक्शन हो रही है सर मैं ऐसा करता हूँ MD साब को आफिस में बलवा लेता हूँ हो सकता है ख़बर गलत हो ख़बर गलत हो ही नहीं सकती मुझे पहले भी शिकायत मिल चुकी है आप अभी MD को बलवाओ यहीं कोठी में ओके सर जी मैं वो बच्पन की फोटो लेके आद हूँ आरे यार पहले फोटो के चक्र में यहां इन्क्वारी चल रही है चलो यहां से मिस्टर भटी आपने हमारे पूरे महकमे का मजाक उड़वा दिया है सर अपना महकमा है यह बड़ा मजाक किया सर क्या मतलब सर मेरे मतलब सर मैंने अपनी तरफ से कोई ऐसा मजाक नहीं उड़वाई सर तो फिर आपने सेलेक्शन के लिए बच्पन के फोटोग्राफ के से हिसाब से मुआ है वो सार अच्छली आपके जो माताई हैं उन्होंने एक कैंडिडेट की बड़ी जोरदास सफारिश की थी उन्होंने का था कि उसे रखना ही रखना है अरे हाँ बेटा अपने गाउं का वो ओमी नहीं है ओमी उसी की बेहन का बेटा है पप्वू उसी के लिए मैंने कहा था सर माताई को उसका पूरा नाम और पटिकलोज पता नहीं थे फिर हमने कहा कि कोई निशानी के तौर पे अगर कोई फोटोग्राफ गरा मिल जाए तो उन्होंने एल्बम से निकाल कर सरी ये बच्पन की फोटोग्राफ दे रही थी भटी सब मैंने सुना है कि आपने आनेंप्लाइमेंट पर बहुत स्टड़ी करी है मेरे मतलब बेरोजगारी दूर करने के कई नए नए ढ़ंग नए नए तरीके निकाले है अजी ऐसी ऐसी तरकीबे हैं कि बेरोजगार टॉर्च लेकर ढूनने से भी नहीं मिलेंगे यह नया इस लाइन में सीख जाएगा बच्चा आपका चुम्बे हां हुदूर ईशाथ उल्लू बैठा बाग में अपने पंक पसार उल्लू बैठा बाग में अपने पंक पसार कलियों ने खुंकट ओड लिए शर्मा गई वहाँ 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 मेरे साजन अब तो आजा करके टेक्सी कार वाँ वाँ बहुत अच्छा अच्छा हुजूर हम आपी चाहूंगा जरा अकबर सिंगापुरी के आजाना घासल सुनने है आचल बेटे आज आज आज़ आज़ अच्छा बटसब ऐसी बेहुदा शारी तो सुननी बहुत मुश्किल है इसमें वाँ वाँ करनी तो बहुत बड़ी बात है ने ने को प्रावलोम ही नहीं ये तो जिन लोगों ने ये प्रोफेशन जॉइन करना हो उन लोगों को अपने कान का एक माइनर ओपरेशन करवा लाना चाहिए उससे क्या होगा उससे सुनाई देना काम हो जागा सिर्फ ये अंदादा लगेगा कि शेर कहां से शुरू हो रहा है कहां खत्म हो रहा है और किस किसम के कारोबार हैं जी आपके माइन में अब कई लोगों के पबलिक रिलेशन्स बहुत पूर होते हैं उनकी किसी के साथ बंती नहीं यहां तक कि उनकी शादी पर भी कोई जाने को तयार नहीं होता मेरी तो अपनी शादी पर बड़ी मुश्किल से दो तीन बराती आये थे जी तो सैंकडो बेरुजगार आप जैसे लोगों की शादी आटें कर सकते हैं अरे हमने तो अपने देवर की शादी में सारा कुछ बटी टेंट हाउसे मंगवाया था अच्छा टेंट, कनाते, क्रोकरी यहां तक के पच्छेस बाराती भी उन्हों ने भीजवा दिये अब तम सूटेड, बुटेड, एजुकेटड बराद लग रहे थे वैसे यह अच्छा किया और लड़के का चाचा, वो तो चौपार्टी में भेलपुरी बेशता है फिर टेंट हाउस वालों ने पांच सा रुपे में ऐसा चाचा भेजा क्यों तो एकताम इंग्लेंड रिटॉन लगता था अब भहुत से शराबियों ऐसे होते हैं जो ठेके तक तो अपने आप पहुंच जाते हैं लेकिन पीने के बाद वापिस घर आना उनके लिए प्रावलम होती है अच्छी उने घर का रास्ता समझ में नहीं आगा ना बटी साब तो ऐसे शराबियों को ठेके से वापिस घर तक पहुंचाना ये भी अपने आप में एक काम है ये लो जी अपने पती संभालो अड़ी पसली साब बराबर देख लो अच्छा सुनो रास्ते में कहीं गटर या नाले में तो नहीं गिरे थे नहीं जी नहीं आप चेक कर लो मिट्टी बिटी कहीं नहीं लगी है सुनो सामने वाली बीबी जी पूछ रही थी कि उनके पती रात में शराब पीकर दो बज़े फ्री होते हैं उन्हें गर पहुचा दिया करोगे जी बिलकुल पूचा देंगे जी पर यह है जी कि दो बज़े के बाद 50% चार्जे एक्स्टा लगेंगे एक और एक्जामपल जल्दी दें तुम्हें बहुत जल्दी है नहीं बटी साब मुझे तो कोई जल्दी नहीं पर हमारे दर्शकों को हमेशें जल्दी होती है अपने जो नेता लोग होते हैं जब वो भाशन देते हैं तो उन्हें तालियां बजाने वाली जनता चाहिए हाँ यह तो है हजारों बेरोजगार ध्यारी पर तालियां बजाने का काम कर सकते हैं सुना है आपके मिया को बोट कलब की रैली में तालियां पज़वाने का कॉंट्रेक्ट मिला है बहुत बड़ा कॉंट्रेक्ट है हम पचास हजार लोगों की रैली में हर पाँच मिनट के बाद तालियां और हर दस मिनट के बाद नारे लगवाने है वेरी प्रिस्टीजिस कॉंट्रेक्ट यू नू बटी साब आपने तो बड़े अजीव अजीव काम धंदे इन्वेंट की है जी एक्चली मेरे ताउजी ना बहुत बड़े मिनिस्टर है तो मैं उना सजेस्ट करूँगा के ये हजार दो हजार तालियां मारने वालों को ना पक्की नौकरी पर रख लें मतलब सरकारी नौकरी दे लें ना सरकारी नौकरी पर निर्खना धेली वेजिस तेंपरेरी जॉप वो क्यों क्यों कि जिस दिन उन्हें सरकारी नौकरी पर रख लिया वो तो तालियां मारने चोड़ देंगे देल रोजगार भैनो और भाईयों के लिए पेश है अनिम्प्लाइमेंट क्वेज जिन्दाबाद मुर्टाबाद जिन्दाबाद मुर्टाबाद ओरे रभी क्या हो गया ये तो हम प्रैक्टिस कर रहे थे सर कल को जब हमें नौकरी मिल जाएगी तो डिये की किष्टों और बोनस के लिए नारे नहीं लगाने पड़ेंगे ओ हो यहां तुम्हें नौकरियां देने के लिए नहीं बुलाया ये कोई इंप्लायमेंट एक्सचेंज नहीं है ये क्विज है क्विज Okay, Okay, Okay समझदारों से शुरू करते हैं तो पहला सवाल है समझदारों के लिए सवाल यह है कि सरकारी नौकरी और बिजनस में क्या फर्क है बहुत फर्क है जी सरकारी नौकरी में हाजी लगती है बिजनस में नहीं लगती ना गल्टा बेवकूफ बताएंगे कि सरकारी नौकरी और बिजनस में क्या फर्क है जिनाब प्राइबेट बिजनस में लेन देन मेज के उपर से होता है और सरकारी नौकरी में मेज के नीचे से जवाब बहुत ही खूपसूरत तो अगला सवाल वैसे ही बेवकूफों के हिस्से में आ रहा है सवाल है अगर नौकरियां पेड़ों पे लगने शुरू हो जाएं तो क्या होगा फिर तो माली की पोस्ट के लिए भी आईएस अफसरों की होड लग जाएगी सही जवाब के लिए मुबारक अब चनौती है सामजधारों के लिए सामजधार अपना दिमाग लडाएंगे सवाल है कि एक आदमी किसी कंपनी के चेर्मेन की पोस्ट को ठुकरा देता कह देता कि मुझे नी चाहिए ये पोस्ट क्या कारण हो सकता जी वो इतनी बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटी लेने से डरता है गलाट बेवकूफ पताएंगे सर वो नग चेर्मेन की पोस्ट को इसलिए ठुकरा देता है क्योंकि इसमें आगे नो प्रमोशन का कोई चांस ही नहीं होता जवाब सही है ने बेवकूफों के परमोशन के पूरे चांस और अगला सवाल बाई चांस फिर बेवकूफों की नजर तो सवाल है कई बार आपने अख़वारों में नौक्रियों के विग्यापन देखे होंगे कई पोस्ट ऐसी होती है जिन पर हजार और पे दंखा होती है पक्स होती है गाड़ी बंगला नौकर्चाकर चाहकर सब कुछ मिलता है ऐसी पोस्ट के लिए अगर अपलाई करना हो तो किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए ऐसी पोस्ट पर अपलाई करके वक्त लेहीं बरबाद करना चाहिए वो क्यों ऐसी पोस्ट कमपनी के मालिक ने अपने बाल बच्चों को लिए रिज़र्व रखी होती जवाब दरूस इसी के साथ बेवकूफों की टीम जीत गई और इस जीती होई टीम को दिया जाएगा सौस और पे अनिम्प्लॉयमेंट अलाउंस आप भी खाईए और 50% मुझे खिलाईए जी ये मेरा बेटा है इसने अभी पी काउम की है जरूर नतल मार के की होगी जी आप तो जानी जान है पंड़जी पंड़जी नहीं जोतिश चारक हो जोतिश विज्ञान के जाने माने विज्ञानी माराज आप तो बस इसे नौकरी दिलवा दीजे गदे ने कहां अपलाई किया है ममे मुझे गदा क्या है चुपकर रहे बेटा इनके ग्यान के सामने हम सभी गदे है जी मेरे लाल ने अर्बन डेवल्ब्मेंट अथारिटी में अपलाई किया है बारा तारीक को इंटर्व्यू है अर्बन डेवल्ब्मेंट अथारिटी यूडिये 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 चेर्मेन है मिस्टर गोखले जी हाँ सी एल गोखले बहुत ही शरीफ आदमी है हमने पैसे देने की बहुत कोशिश की पर बात बन ही नहीं कुंडली में गड़ बड़ होगी गदे की कुंडली कहा है ये लीजे महराज चेर्मेन की कुंडली और गदे की कुंडली मिल नहीं रही मिलानी पड़ेगी मिला दीजे महराज वो तो फिर हवन करना पड़ेगा दो लाख क्यावन हजार की हुती और 11,000 की समगरी लग जाईगी ये बहुत जादा है वो तो फिर UDA में नौकरी मिलना इतना असान नहीं है वो भी इस गदे के लिए ठीक है, आप समगरी लिखवाईए लिखिए एक टेन काजू, तले होना हो फ्राइड काजू से कलेस्टरल बढ़ता है देवताओं का भी कलेस्टरोल होता है, स्वामी जी नए देवताओं का होता है, आगे लिखो दो सिल्की साडिया, चार कंबल, एक गहरे निले रंग का गर्म सूट स्वर्ग में भी सर्दी होती है, महराज जिस देवता की हम पूजा करते हैं, उसे गर्मी, सर्दी, भूख, प्याज, सब कुछ लगता है हाँ, प्याज से याद आया कि छे बोतले विदेशी शिराब की भी लिखो ये, ये कौन से देवता है? करफशन देवता, करफशन देवता खुश तो सारे खुश ये सारी समगरी, दो लाख क्यावन हजार रुपए, ये सब ग्यारा तरीक, ग्यारा बज़े से पहले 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 पहुंच जाएगी डैडी अगर इतने पैसे खर्ष नहीं है तो UDA की चेर्मन को डिरेक्ली दे जाते हैं इनको देनी किया जरूत है इस गदे को यह नहीं पता कि इमानदा रफसर कभी डिरेक्ट डील नहीं करते हमेशे अपने एजेंट के तुरू काम करते हैं एजेंट मुर को बोलो एजेंट जस पाला नंद की जे पुल टैंशन नमस्कार अब आप सुनिए बेरोजगार समाचार एक सरकारी अधारे के लिए जरूरत है चालेस टाइपिस्स की जिनकी टाइपिंग की स्पीड दस कलतियां प्रती लाइन गपे हागने की स्पीड दो सो शौट प्रती सेकिन और स्वेटर बुनने की स्पीड दो स्वेटर प्रती सता जरूरी है अनखा के इलावा महीने में एक बार दफ्तर की स्टेशनरी चोरी करने का मौकर दिया जाएगा बी एन आर डिपार्टमेंट के लिए जरूरत है सत्तर सिविल इंजिनियर्स की जो सत्तर करोड का सडको का बजट बिना सडके बनाए हड़पने की शमता रखते हूं उमीद वार साथ तारिक से पहले पहले हेड आफिस या सीधा मंत्राले से संपर्क करें संपर्क करने के लिए केवल सौसो और पचास-पचास के नोटों का ही इस्तिमाल करें एक सरकारी हस्पिताल के लिए जरूरत है दस डॉक्टरों की जो अपनी प्राइवेट टेक्टिस के साथ साथ हस्पिताल के मरीजों को देखने का टाइम भी निकाल सकें तनखा के इलावा सरकारी दुआईया, धर्मामीटर, स्टेटोसकोप और एक्स-्रे की फिल्मे बोनस के रूप में दी जाएंगी अलग-अलग जगा में टैक्स इकठा करने के लिए जरूरत है तीस टैक्स इंस्पेक्टर्स की जिनकी लंबी मूच्छे, बड़ी-बड़ी आँखें और चेहरे पर दरावना पन होना जरूरी है एक्स टाक्वों को प्रेफरेंस दी जाएगी रोडवेज के लिए चाहिए चालिस बस ड्राइवर जो बिना हाथ दिये मूरना, हाई स्पीट ओवर्टेकिंग और बिना ब्रेक लगाए बस चलाने में माहिर हों शराग और अफीम का सेवन करने वाले उमीदवारों को प्रेफरेंस दी जाएगी इसी के साथ बेरोजगार समाचार समाप्त हुए हाँ कोई अच्छी नौकरी अगर आपकी नजर में हो तो हमें भी जरूर बताईएगा हम दोनों खुद भी बेरोजगार हैं मिस्टर टिकू आप बे फिकर होकर इंटरूट पर जाएगे आपकी स्लेक्शन हो जाएगी जिन जिन अप्सरों हमने मुच्छे कीली करनी थी वो कर दी हैं वाहाँ जिन अप्सरों हम जो प्रश्चे के मेंबर्स को पता कैसी लगेगा के सफार्शिक एडिट में हूं वो तो हमने सारी सेटिंग कर दी है जी हैं वो स्लेक्शन कमेटी के पाँच मेंबर्स हैं जो भाहे हास्ते दूसरे नमबर पर मेंबर बैठा होगा जब भी कोई सवाल पुछे उसे आप अपनी दाई आंख मार देना अब समझाएगा ओके सर थाइक्स लॉट तरह सपेलिंग ठीक बोला करें ना तढली फूड पर प्रस पैलिंग ओअ आपको फूर मैल जागा जी एक्दाम एक्सपर्ट एवन होजी हमारा अधमेंड किया हू आदमी कभी वही नहीं चाथा मिस्टर टिकू, आपकी क्वालिफिकेशन्स क्या है? जी क्वालिफिकेशन्स? बग कमीज? ओँ, अब सुरी, मुझे लगता मैं गवता आख मार गया Mr. जेंटलमेन, आपका कोई वर्क एक्सपिरियंस है? यू इडिएट, क्या बतमीजी है? ये मुझे एनक उठाउठा के आख मारा है? मैडम नहीं है, ये जान गूज कर ने मारा है, आपका कैसे मालूम? आप जानते हैं इसे? नहीं मैं तो बश्यानल बात कर रहा हूं वो क्या है कि कई बार एक्स्टेमली ब्यूडिफुल लेडी देख कर ना, उसके आउनर में आख अपने आप दब जाती हैं क्या बारी? ये जान गूज कर दो आपके जाती हैं ये जानस मादम थैंक यू बेटे की इंटर्व्यू काला अगई है पांट सो चगा अपला ही किया था परें इंटर्व्यू लेटर पहली बार आई है वेरी गुड, वेरी गुड, कहां है लेटर? औरीजिनल लेटर तो हमने फ्रेम करवाने के लिए भीजी है ये फोटो स्ट्रेट कॉपी है आप इसे देख लीजिए ये भी उतनी ही मज़ेदार है लेटर मिलने से रॉकरी नहीं मिल जाती वो तो हमें मालूम है इसलिए तो आपके पास आएं अब बताएए आगे क्या करना है आगे तो आप ये फार्म भर दें और चपपन सो पचाथ रपे जमा करवा दें वो किस चीज के? बी ई गाइडेंस के बी ई गाइडेंस? बैक डोर एंटरी गाइडेंस मतलब अंदरी अंदर पिछले दर्वाजे से सिपार्शी नौकरी लेकिन चपन सो पचास किस हिसाब से? आपको बता है जिस डिपार्टमेंट में इंटर्विव है उसके एमडी कौन है? और किस इलाके के हैं? जी नहीं इस इंफरमेशन के 1650 रपे आप जानते हैं उस मेंग में का मंत्री को ओन है और वो किसका कहना मानता है? जी ये तो नहीं जानता इस जानकारी के 2000 रपे आपको मालूमा आपका बेटा जिस पोस्ट के लिए अपलाई कर रहा है उस पोस्ट के लिए अंदर अटेबल फी कितनी है? इसकी तो ख़बर में तो फिर इस ख़बर के भी 2000 रपे हैं इस सारी इंफर्मेशन के कितने पैसे हो गए? 5650 आप फिर मैंने भी तो इतने ही बताये थे बटी साथ पहले से मुझ में टा करें है अच्छा तो नौकरी मिल गई नौकरी तो मिल नहीं बटी साथ उजे सेलेक्शन कमेटी के बोर्ड में मैडम नहीं थी मैडम पुरामिला जिसकी पिछले दस साल दे शादी नहीं हो रही है उससे मुरी शादी तया हो गई है अच्छा फिर तो डवलम पारण को हो गई सर यह दो छब भश्हपन सो पचास रुपे आपको तो नौकरी तिलाने का बहुत तजर्बा है मुझे तो बीच साल का तजर्बा है मुझे पतालों नौकरी जिने पीम मुश्कोल आती है तर मतलब आपने बीच सालों एक इन हम कही नौकरिया की है नौकरी के मुझे मिली नहीं, ये तो 20 थाल मैंने धक्के खाये नौकरी के लिए, Unemployment Experience तो वो बेचारे कहां जाएं, जो दर दर ढूंडते सर्विस्थ, ठके हारे, वो घर आएं, वो बेचारे हैं अफसर चाचे और ताएं, वो जिन भी खुश नसीबों के वो जिन भी खुश नसीबों के, वो जिन भी खुश नसीबों के कोई भी पोस्ट हो खाली, कोई भी पोस्ट हो खाली, वो अपनों को भी दिल आएं, ना जिन की हो सिपारिश तो, वो बेचारे कहां जाएं, जो दर दर ढूलते सर्विस्ट झालते सर्विस्ट यह जाएं, टुश फुश यह जाएं, वो जाएं, वो उपनों के काल में थे खुश जे खुश नसीबों के कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो तो खबके दो कर दो तो दो फ़ मुटतरे हूई आओर बॉब आओर बॉब कर दो कर दो कर दो